नमस्कार, ये new invention का दूसरा वीडियो है और दूसरा टॉपिक है। ये अलग चीज़ है जो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ पिछले टॉपिक से हटके। ऐसे ही मैं हर रोज़ एक नया नया टॉपिक लेके आता रहूँगा आपके लिए new invention के ऊपर। हम पास्ट की बात नहीं करेंगे, हम फ्यूचर की बात करेंगे कि हमारा फ्यूचर कैसा हो, आने वाला भविष्य कैसा हो, हमारा आने वाला भविष्य अच्छा हो, इसलिए हमें न्यू न्यू टेक्नोलॉजी को लाना होगा। ख़ास तौर पे अपने इंडिया में, अपने देश में यहाँ पे न्यू टेक्नोलॉजी इन्वेंशन करना बहुत ही मुश्किल हो रहा है। बहुत सारे लोगों के पास आइडिया है तो पैसा नहीं है, बहुत सारे लोगों के पास पैसा है पर आइडिया नहीं है। मैं इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को एक आइडिया देने की कोशिश करूंगा, एक एग्जाम्पल देने की कोशिश करूंगा कि ये चीज़ अगर आप करेंगे तो इसका भविष्य है। अगर इस आइडिया पे चलते आप लोग तो डेफिनेटली आने वाले कुछ समय में इंडिया चेंज हो सकता है और इंडिया में नई नई टेक्नोलॉजी का इनोवेशंस हो सकता है। इंडिया में एक नए दौर की ज़रूरत है, वो भी टेक्नोलॉजी के ऊपर। हमारा देश टेक्नोलॉजी में उतना आगे भी नहीं कह सकते और उतना पीछे भी नहीं कह सकते। हमारा देश टेक्नोलॉजी में मीडियम है, कुछ चीज़ें बनाता है, कुछ चीज़ें नहीं भी बनाता है। पर अभी जो हम टेक्नोलॉजी की बात करेंगे, अपने देश के फ्यूचर की बात करेंगे, आने वाले 20 साल 25 साल की बात करेंगे, अभी बैठ के अभी हम सोचेंगे कि आने वाले 20-25 साल में हमारा देश कैसा होना चाहिए, हमारे देश में कैसी टेक्नोलॉजी होनी चाहिए। ख़ास तौर पे ये जो टेक्नोलॉजी है वो मिलिट्री पर्पस टेक्नोलॉजी है। ये जो मेरा सोच है, ये सोच ख़ास तौर पे हमारे मिलिट्री के ऊपर है, ये हमारे मिलिट्री पर्पज़ के ऊपर है, वो इस्तेमाल करे और इसका इस्तेमाल करके आतंकवादियों को और अपने दुश्मनों को नेस्त नाबूद करे। तो चलिए ज़्यादा टाइम न लेते हुए ये टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। मैंने कुछ चित्र बनाया है, चित्र आप लोगों का वैसे भी हमारा समझ में नहीं आता है तो हम आपको समझाएंगे एक एक करके, आप समझ जाइए। चित्रकारी हमारा बहुत ख़राब है। तो ये जो वीडियो है वो आज पता ही है आप लोग को, new invention के ऊपर वीडियो है ये। इसका मैंने नाम दिया है drone Cockroach. ये है drone Cockroach. बहुत सारे लोग अभी बना रहे हैं, रिसर्च में है ये सब सारी चीज़ें, पर ये अभी ज़मीनी हकीकत में नहीं है। है भी तो वो ऐसी चीज़ है कि जो जासूसी के लिए काम होता है, मिलिट्री पर्पज़ के लिए। अभी ऐसी चीज़ें अभी तक नहीं बनी है, ये मेरा दावा है। आज का वीडियो याद कर लेना, आज का डेट याद कर लेना, ये पब्लिश होने का डेट याद कर लेना, उसके बाद मेरे को बताना ऐसी टेक्नोलॉजी कब आएगी। आई है टेक्नोलॉजी ऐसा पर इस तरह की टेक्नोलॉजी नहीं आई है। इससे मिलता जुलता टेक्नोलॉजी है अभी और अभी यूज भी हो रहा है, पर इस तरह का टेक्नोलॉजी नहीं है। ये दो टेक्नोलॉजी को आपस में कन्वर्ट कर दिया गया है, एक लैंड टेक्नोलॉजी और एक एयर टेक्नोलॉजी। दोनों टेक्नोलॉजी को एक में ही समाहित कर दिया गया है। मतलब ये एयर पर्पस भी यूज कर सकते हैं और लैंड पर्पस भी यूज कर सकते हैं, दोनों अलग-अलग करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हम इस पे कुछ ध्यान देते हैं, क्या-क्या पार्ट्स हमने इसमें लगाए हैं। लगाए तो नहीं है, हम चित्रकारी में लगाए हैं। उसके बाद कौन-कौन के पार्ट्स इसके हैं जो रनिंग है, हम आपको कुछ आइडिया देने की कोशिश करूंगा कि किस तरह का ये drone होना चाहिए। पहला तो ये एक डिज़ाइन है, ठीक है। डिज़ाइन में नॉर्मली बात मैं पहले ऊपर से करता हूँ, एयर सिस्टम से बात करता हूँ। इसका एयर सिस्टम में क्या होता है, पंखे आपको तो पता ही होता है, जो साइड में विंग लगे होते हैं, इसको पंखे ना बोलकर हम विंग बोल देते हैं, ठीक है। जो साइड में एयरप्लेन के विंग लगे होते हैं, ठीक है, विंग लगे होते हैं। अच्छा, विंग अलग-अलग टाइप के लगे होते हैं। आपने फाइटर प्लेन में अलग विंग देखा होगा। उसके बाद एरोप्लेन जो नॉर्मली घरेलू उड़ानों के लिए यूज होता है, उस प्लेन में अलग तरह का विंग होता है। उस त-, उसमें बड़ा लंबा विंग होता है और फाइटर प्लेन में जो होता है छोटा होता है विंग, उसमें जो यूज होता है। इसमें जो विंग यूज होगा वह फ्लेक्सिबल विंग होगा। ये डिपेंड करता है इसके साइज के ऊपर, जैसा इसकी साइज रहेगी उसी हिसाब से इसका विंग पैनल वो उस मेजरमेंट के हिसाब से इसको डिजाइन किया जाएगा। इसका विंग पैनल जो होगा वह फ्लेक्सिबल होगा। ये क्या होगा, ये अंदर की तरफ मुड़ सके, इस तरह का इसका विंग पैनल होगा। सेम ये भी विंग जो होगा ये अंदर की तरफ इसका विंग आके मुड़ सके। जब ये लैंड पर्पस के लिए यूज होगा तो इसके विंग जो है वो अंदर की तरफ चले जाएंगे, फ्लेक्सिबल होगा, ठीक है। उसके बाद विंग के साथ साथ ये रडर भी होता है, एक छोटे छोटे विंग लगे होते हैं, ठीक है, जो प्लेन को ऊपर और नीचे ले जाने में मदद करते हैं, ठीक है। ये जो रडर काम आता है प्लेन को लेफ्ट और राइट करने में काम आता है। यहाँ पे एक छोटा सा इस तरफ एक छोटा सा भी एक विंग लगा होता है जो लेफ्ट राइट करने के लिए सहयोग करता है रडार का, ठीक है। ये तो एरोप्लेन वाला सिस्टम हो गया कि ये एरोप्लेन कैसा काम करे। इसमें इंजन नहीं लगे होंगे, ये दोनों में इंजन नहीं लगे होंगे, ये सब में इंजन फिट नहीं होगा। इंजन जो है वो अलग से फिट होगा, जो जेट इंजन होगा ये इसके अकॉर्डिंग साइज, ये मतलब हम ये बड़े साइज की बात नहीं कर रहे हैं, हम ये मिनी drone की बात कर रहे हैं कि एक सपोज कर लिए एक ऑपरेशन चल रहा है, एक घर में कुछ आतंकवादी घुस गए, तो उस आतंकवादी को आप कैसे नेस्तनाबूद करोगे, तो उस तरह का ये डिज़ाइन है कि एक छोटा रोबोट होगा, एक छोटे एक मीडियम साइज का होगा, बहुत बड़े साइज का नहीं होगा, जो मीडियम पेलोड कैरी कर सके। एग्जाम्पल के तौर में आपको बता देता हूँ इसका काम क्या होगा। ये इस तरह का डिजाइन किया रहेगा कि वो सीढ़ी भी चढ़ सके और ऊपर जाके दरवाजे को भी उड़ा सके और घर अंदर जाके आतंकवादी को भी मार सके। ये ये इस तरह का इसका डिजाइन होगा। तो ये जो पंखे होंगे वो विंग होगा, वो फ्लेक्सिबल होगा, ये आप समझ के। इंजन जो होंगे इसमें चार इंजन होंगे, इसके अकॉर्डिंग हिसाब से उसको मेजरमेंट करके इसका टोटल पेलोड कैरी कर कितना इसका टोटल पेलोड होगा उस हिसाब से कैलकुलेशन करके इसमें हम चार इंजन जो जेट इंजन आता है उसको हम इसमें फिट करेंगे। ये एक इंजन यहाँ पे फिट होगा, एक इंजन यहाँ पे फिट होगा, उसके बाद एक यहाँ पे फिट होगा और एक यहाँ पे फिट होगा, ताकि इसको हम हाँ ऊपर जो जगह पे ही लिफ्ट करा सके, जगह पे ही लैंड करा सके। इस तरह का जो इसका इंजन होगा होगा वो फ्लेक्सिबल होगा, मतलब ऊपर नीचे जा, ज़्यादातर इंजन इस तरह होते हैं पर इस तरह नहीं होके ये इंजन क्या ऐसा भी हो सकता है और ऐसा भी हो सकता है। जब भी लैंड करना रहे या जब भी टेक ऑफ करना रहे तो भी इंजन इस तरह हो जाएगा। उसके बाद जब स्पीड में आगे जाना रहे तो जो इसका इंजन है इस तरफ हो गया। पिछले वीडियो में आपने देखा होगा वो इंजन किस तरह से फ्लेक्सिबल होता है। तो यहाँ पे जो इंजन होगा वो भी फ्लेक्सिबल लगा दिया जाएगा। ये तो हो गए इसके एयर पर्पज के लिए। उसके बाद इसको आंख भी दिया जाएगा, यानी कि कैमरा भी दिया जाएगा। यहाँ पे कैमरा लगा रहेगा, जो भी ये भी फ्लेक्सिबल कैमरा होगा जो ऊपर नीचे लेफ्ट राइट सब जगह देख सके। उसके बाद एक कैमरा यहाँ पे लगा होगा, उसके बाद एक कैमरा यहाँ पे लगा होगा। यहाँ पे एक गन लगाया जाएगा जो मीडियम गन रहेगा। उसके बाद एक गन यहाँ लगाया जाएगा जो कि लॉन्ग रेंज का रहेगा, ठीक है। ये तीन कैमरा इसलिए लगाया जा रहा है, जब उड़ान के दौरान नीचे की तरफ देखना है तो ये भी कैमरा हम यूज कर सकें, ये भी कैमरा, और सब कैमरा, ये तीनों कैमरा फ्लेक्सिबल होंगे। जो गन लगे होंगे ये भी फ्लेक्सिबल होंगे, दोनों के दोनों गन। यहाँ पे एक गन देने का हमारा मकसद एक और है कि सपोज कोई ऊपर से आ, हमला किया इसके ऊपर, तो यहाँ से ये गन का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई पीछे से हमला किया तो ये गन फ्लेक्सिबल होगी, घूम जाएगी पीछे की तरफ। ये जो है गन पीछे की तरफ नहीं घूम सकती, इसके लिए हमने दो गन दिए इसमें। उसके बाद आ जाइए कंट्रोलर। कंट्रोलर क्या काम करेगा, ये जो कंट्रोलर होगा ये सेल्फ मेड कंट्रोलर होगा, इसमें कोई आदमी नहीं बैठा होगा, ये एक drone होगा जो कि बाहर से इसको कंट्रोल किया जाएगा। जिस तरह बड़े-बड़े drone को बाहर से बैठ के कंट्रोल किया जाता है उस तरह इसको भी कंट्रोल किया जा सकता है। कंट्रोलर में वो सारे सिस्टम फिट होंगे जो ये सभी चीज़ों को ऑपरेट करता है।
और यहीं से सभी चीज़ों के वो कमांड देगा। और इसका जो कमांड इधर पे एक रडार सिस्टम लगा होगा, जो इसका रडार सिस्टम इसलिए लगा होगा क्योंकि यहाँ पे एक मिसाइल भी हम प्रयोग करेंगे, इसलिए छोटी-छोटी मिसाइलें यहाँ पे फिट किया जाएगी, बहुत छोटी-छोटी, ताकि वो मिसाइलें जो है किसी बड़े चीज़ को अगर नेस्त नाबूद करना रहा तो उस चीज़ को ये यूज कर सकते हैं। अगर ये थोड़ा सा बड़े वर्जन में बनाएंगे तो, अगर छोटे वर्जन में बना रहे हैं तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ गन का ही हम उपयोग कर सकते हैं। हम दूर बैठे-बैठे ये सारी चीज़ों को कंट्रोल कर सके और इसके सारे मैकेनिज्म को कंट्रोल कर सके। ये सारी सिस्टम यहाँ कंट्रोलर में फिट होगा, यहाँ पे सर्किट बोर्ड फिट होगा, यहाँ पे सभी इंजनों के कंट्रोल करने का एक छोटा सा कंप्यूटर लगाया जाएगा, यहीं पे रडार सिस्टम होगा, यहीं पे सामने कैमरे भी लगे होंगे, उसको भी कंट्रोल करना है। जितना भी एक सौ वाई सबका कंट्रोल सिस्टम इसके अंदर फिट कर दिया जाएगा। उसके बाद आता है पेलोड, छोटा सा ग्रेनेड लॉन्चर, उसको भी हम इसमें फिट कर सकते हैं इसके साथ में, ठीक है। छोटा ग्रेनेड लॉन्चर हुआ, पेलोड में बंदूक की गोली हुई, उसके बाद और भी चीज़ें जो भी हम यहाँ पे एक्स्ट्रा फिट करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, वो सारी चीज़ें पेलोड हम यहाँ से गन को कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बैटरी सिस्टम होगा। बैटरी सिस्टम इसलिए दिया गया है क्योंकि जब ये सिस्टम एयर में रहेगा तो एयर वाला जो सिस्टम है उसके लिए हमने फ्यूल ऑयल दे के रखा है। ये इंजन जो है वो ऑयल से चलेगा, ठीक है। उसके बाद जब ये ज़मीन पे होगा, लैंड पे होगा, तब ये किस तरह वर्किंग करेगा, उसके लिए हमने बैटरी दे के रखा है कि जब ये सिस्टम ज़मीन पे होगा, जब ये ज़मीन पे वर्क कर रहा होगा, तो ये जो बैटरी है ये सारी चीज़ों को ऑपरेट करे, ये इंजन को छोड़ के, ये जेट इंजन को छोड़ के सारे चीज़ें को ये पावर देगा। हम अगर इसमें कुछ एक्स्ट्रा एडवांस टेक्नोलॉजी लगा सके तो ये इंजन जब वर्क करेगा तो उसके साथ साथ में ये बैटरी भी चार्ज हो, ऐसा कुछ हम आ, सोचेंगे, इसमें अगर फिट हो सके तो फिट करने की कोशिश करेंगे। उसके बाद आपको पता है कि ये ऑयल जो बाकी इंजनों को दिया जाता है, यहाँ पे ऑयल भर देंगे, ठीक है। हम ऑयल यहाँ पंखों में भी रख सकते हैं, वो डिपेंड करता है कि फ्लेक्सिबल पंखा रहेगा तो उसमें कितना भर सकते हैं, कितना नहीं भर सकते, ये रिसर्च करके हम जब हम इसको डेवलप करने लगेंगे तो उस हिसाब से इसको हम मैनेज करेंगे। उसके बाद ये अगर हम बड़े साइज़ का बना रहे हैं तो एक्स्ट्रा यहाँ पे एक पेलोड डाल देंगे। एक्स्ट्रा पेलोड इसलिए डाल देंगे क्योंकि यहाँ पे मिसाइल संबंधी चीज़ें रख दी जाएगी, जो कि ये ऊपर की तरफ खुलेगी और हम जैसा टैंक हुआ टैंक के लिए तो बहुत बड़े बड़े गोले होते हैं, जैसा चार छः दस आदमी हुआ, कुछ छोटी छोटी चीज़ें हुई, अगर उसको उड़ाना हुआ तो ये मिसाइलों के थ्रू हम उड़ा सकते हैं। उसके बाद इसमें जैसे इंसान चलते हैं, जैसे छिपकली चलती है, केकड़ा चलता है, सपोज एक केकड़े की तरह इसमें हम लेग पैर लगा हुआ होगा जो कि जब लैंड के टाइम पे वर्किंग करेगा, समझ जैसे ऐसा ऐसा चलता है ना चार पहियों का, उस तरह से ये वर्किंग करेगा। और ऐसा इसमें लेग सिस्टम दिया होगा, चार लेग होगा और इस तरह से इसका सिस्टम दिया होगा कि ये जो है सीढ़ी पे भी चढ़ सके, नॉर्मल ज़मीन पे भी भाग सके, ठीक है, और ऊंचाई पे भी चढ़ना हुआ तो ऊंचाई पे भी चढ़ सके। और इसको पतला सा बनाया जाएगा ताकि ये छोटी सी सकरी भी जगह में से ये आगे निकल जाए। ये छोटे से वीडियो में इतना सारी टेक्नोलॉजी के बारे में समझाना पॉसिबल नहीं होता है, फिर भी मैंने कोशिश किया है आप लोग को इसकी की क्या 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 वर्किंग है और क्या क्या इसमें पार्ट्स फिट करके एक नया इन्वेंशन किया जा सकता है, इसके बारे में मैं बताने की कोशिश किया हूँ। जो मैंने रिसर्च किया है, मेरे रिसर्च के हिसाब से मैंने आपको बताने की कोशिश किया है, इस आइडिया देने की कोशिश किया है कि इस तरह एक नई टेक्नोलॉजी बनाया जा सकता है। सभी जो इसकी जो सारी टेक्नोलॉजी है वो मार्केट में अवेलेबल है, बस ख़रीद करके उनको इंस्टॉल करना है। सभी चीज़ों को आप खुद मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकते। आप इसके बॉडी बॉडी को मैन्युफैक्चरिंग कीजिए, इसके डिज़ाइन को मैन्युफैक्चरिंग कीजिए, बाकी सारी चीज़ें मार्केट में अवेलेबल हैं, बस लाइए, लगाइए और फिट कीजिए। और इसके कंट्रोल को जो कंट्रोलर सिस्टम होता है वो आपको मैन्युफैक्चरिंग करना होगा। कंट्रोलर तो कोई देगा नहीं, बाकी रडार है, कैमरा है, गन है, इसके इंजन है, ठीक है, बैटरी है, ऑयल है, पेलोड है, सारी चीज़ें आपको बाहर से मिल जाएगी। उसके बाद इसके पैर पैर डिज़ाइन करने होंगे आपको, पैर किस तरह से डिज़ाइन करें, किस तरह आप ये पैर जो है वर्किंग करें और किस तरह सीढ़ी पे चढ़ सके। उसके बाद बाकी तो ऐसी कोई चीज़ें नहीं है जो मार्केट में अवेलेबल नहीं है। ये टेक्नोलॉजी में अभी भी बहुत सारा रिसर्च बाकी है कि इसका लेग कैसा काम करेगा, कंट्रोलर कैसे काम करेगा, बाकी डिजाइन भी कैसे काम करेगी, सारी चीज़ें इसमें अभी भी वर्क करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हमने तो सिर्फ एक आइडिया दिया है, एक रास्ता बता रहा हूँ कि इस रास्ते से चलिए। अब जब ये रास्ते से जो भी इस रास्ते से चलेगा उसको उस रास्ते पे कठिनाई तो आने ही वाली है। हमारा काम है आइडिया देना, हमने आपको आइडिया दिया है। ये आइडिया कैसे लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ, आप लोग चैनल पे आते हैं, चैनल देखते हैं पर कोई भी सब्सक्राइब नहीं करता। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम फ्यूचर की बात करने बैठे हैं, जो है पास्ट की बात नहीं करेंगे, जो हो चुका उसकी बात नहीं करेंगे। मैं इतना कर सकता हूँ, अगर ये भी कोई प्रोजेक्ट कोई अपने हाथ में ले रहा है, कोई बना रहा है, तो मैं इसके रिसर्च में सहयोग कर सकता हूँ। उसे कांटेक्ट करना रहा तो आप कमेंट कर सकते हैं, अपना मेल आईडी दे सकते हैं, हम आपको मेल ज़रूर करेंगे। और हाँ, ये वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, शायद किसी का भला हो जाए, देश का भला हो जाए, किसी को कुछ ज्ञान मिले, किसी को कोई रास्ता मिले। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट टॉपिक पे, नेक्स्ट आइडिया के साथ, नेक्स्ट इनोवेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।